तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं data dock. तो मेरे पास फाइनली आ गया है Xiaomi Redmi Note eight। जी हाँ, ये Note eight Pro का छोटा भैया है और इसका प्राइस आपका क्या गया दस हज़ार रुपये से स्टार्ट है। मेरे पास है चार जी बी रैम चौंसठ जी बी रोम वेरिएंट, जिसका प्राइस है nine thousand nine hundred ninety nine rupees. इस बार xiaomi ने तीन जी बी बत्तीस जी बी को स्किप कर दिया है, जो काफ़ी अच्छी बात है। अभी उतना कम से किसका चलता है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं यही फ़ोन के बारे में और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस कैसा रहा इस फोन के साथ, वो भी आपसे शेयर करेंगे। So that being said, let's get started. तो सबसे पहले चलिए दिखाते हैं आपको बॉक्स। बॉक्स का पैकेजिंग कुछ इस प्रकार का है, काफी सिंपलिस्टिक पैकेजिंग है। पीछे यहाँ पर आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट स्पेसिफिकेशन मेंशन्ड है। यहाँ पर आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा लेंस मिलता है, which is a Samsung sensor. eighteen watt का फास्ट चार्ज चार्जिंग मिलता है। यहाँ पर चार हज़ार एम एच का बैटरी है और बॉक्स के अंदर ही आपको एटीन what का चार्जर मिल जाएगा। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर है, जो मुझे एकदम पसंद नहीं है। गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन है front and back, which is really great. Box के अंदर आपको मिल जाता है एटीन what का fast charger, U S B type C cable. जी हाँ, उसके बाद आपको मिल जाता है एक ट्रांसपेरेंट टी पी यू केस और डिवाइस में लगाने से कुछ इस प्रकार का लगता है। सो डिवाइस देखने में कुछ इस प्रकार का है। नो डाउट डिवाइस का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगा है मुझे। और अगर आप नोट सेवन और नोट सेवन प्रो देखते हो तो कुछ इसी प्रकार का डिज़ाइन के साथ आया है। Note eight pro का डिज़ाइन थोड़ा सा अलग है। तो ओवरऑल कलर और डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छा लगा, लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा दिक्कत है। इस डिवाइस का जो कैमरा बम्प है ये काफ़ी बड़ा है, जैसे आप देख पा रहे हो काफ़ी ऊंचा है। और जब भी आप कोई प्लेन सर्फेस में रखेंगे कुछ इस प्रकार का होता है। मतलब ये मुझे एकदम पसंद नहीं है। इसका बाकी डिज़ाइन सही है, लेकिन ये वाला कैमरा बम्प इतना ऊंचा देने का क्या मतलब है। सो गाइस, डिज़ाइन तो सब कुछ सही है, लेकिन इतना बड़ा कैमरा बम्प देने का मुझे नहीं लगता वैसा कोई मतलब है। ग्लास बॉडी है तो थोड़ा बहुत आपका फिंगरप्रिंट मैग्नेट तो ये होगा ही, जैसे आप देख पा रहे हो तो उतना तो ये पकड़ लेगा ही, उसमें तो कुछ कर नहीं सकते। बट ओवरऑल मुझे लगता है note eight pro से नोट एट का डिज़ाइन मुझे थोड़ा सा बेटर लगा और इसका कलर कॉम्बिनेशन भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। तो चलिए थोड़ा बहुत डिवाइस के अंदर जाते हैं और आपको बताते हैं इस डिवाइस के बारे में अंदर आपको क्या क्या मिलता है। सो डिवाइस को जिस प्रकार का देखने में सबसे पहला जो चीज़ जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पर आपको टोटल लाइव वॉलपेपर देखने को मिलता है, जो पहले आपका डिवाइसेस में नहीं देखने को मिला था। यहाँ पर आपको टोटल चार मिलता है, जैसे एक है आपका ये, सो इसको आप ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है आपका दूसरा जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये है आपका तीसरा और ये है आपका चौथा। सो ऐसे आपको कुछ मिलता है तो जो आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। नया टाइप का आपको मी आइकॉन भी मिलता है। कुछ कुछ थर्ड पार्टी एप्लीकेशन अगर आप चाहें तो वो सभी एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। मतलब ब्लोटवेयर्स है, लेकिन bloatware are uninstallable, so that's a good thing. तो चलिए जल्दी से आते हैं सेटिंग्स में और लगभग हो गया एक दिन के आसपास मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको मिलता है Android nine which is Android Pie out of the box, और उसके साथ साथ यहाँ पर आपको मिल जाता है चार जी बी रैम चौंसठ जी बी रोम वेरिएंट जो मेरे पास है। और यहाँ पर आपको एम आई यू आई के ten point three point one point O का वर्जन देखने को मिलता है। सो यहाँ पर जैसे normal standard M I U होता है वैसा ही है, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का कस्टमाइजेशन किया गया, that you can definitely check out. तो डिवाइस के अंदर क्या क्या मिलता है आपने तो देख लिया। चलिए मैं थोड़ा बहुत हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन आपको बता देता हूँ। रियर में आपको मिलता है चार कैमरा, उसके साथ साथ आपको मिलता है फ्लैश, और रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर जो काफ़ी छोटा है एक्चुअली। नीचे आपका Redmi का लोगो मिलता है। डिवाइस के ऊपर आपको मिलता है सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन और I R blaster, जो काफ़ी अच्छी बात है। बॉटम में आपको मिलता है U S B type C pro port, bottom firing speakers, main microphone और three point five headphone jack. और राइट साइड में आपको देखने को मिलता है volume rockers, power lock and unlock button. तो चलिए बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। यहाँ पर आपको six point three nine inch का डिस्प्ले मिलता है with two three four zero into one zero eight zero pixel, मतलब फुल एच डी रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले मिलता है। गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन है। उसके साथ साथ nineteen is to five point nine का आपका एस्पेक्ट रेशियो देखने को मिलता है with two point five D curve glass. Video viewing experience इसका बहुत अच्छा है। वीडियो वीडियो देखना पसंद करते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से देख पाएंगे। खाली यही नहीं, यहाँ पर आप full H D sixty F P S में आप वीडियो प्लेबैक कर सकते हैं यूट्यूब में, जो भी काफ़ी अच्छी बात है। तो ओवरऑल स्क्रीन रिस्पॉन्स और ओवरऑल वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी अच्छा लगा, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो चलिए थोड़ा बहुत कैमरा के बारे में बात कर लेते हैं। रेयर अगर देखा जाए, यहाँ पर आपको मिलता है quad camera lens, forty eight megapixel का प्राइमरी सेंसर है which is Samsung I S O cell G M one sensor. उसके साथ साथ आपको मिल जाता है एट मेगापिक्सल का एक one twenty degree wide angle lens. उसके बाद आपको मिलता है टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और टू मेगापिक्सल का camera which is for micro shot, जहां पर आप टू सेंटीमीटर तक माइक्रो शॉट ले सकते हैं। बात कर लेते हैं कैमरा के बारे में। यहाँ पर आपको क्वाड कैमरा देखने को मिलता है। सो, यहाँ पर आपको video mode, short video mode, slow motion, तो यहाँ पर आपको सभी टाइप का ऑप्शन मिल जाता है। वीडियो मोड अगर देखा जाए, यहाँ पर आपको मिल जाता है four K thirty F P S, seven twenty F P P thirty F P S, one zero eight zero P thirty F P S. तो यहाँ पर आपको टोटल तीन ऑप्शन देखने को मिलता है which is no doubt good. और अगर सेल्फी कैमरा देखा जाए, सेल्फी कैमरा में भी यहाँ पर आप फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं एट थर्टी एफ पी एस। यहाँ पर आपको डेडिकेटली फोर्टी एट मेगापिक्सल का भी ऑप्शन दिया गया है। अभी जैसे आपको सैम्पल शॉट देख पा रहे हो जो मैंने रेयर और सेल्फी कैमरा से लिया है, तो ये कुछ इनिशियल इंप्रेशंस हैं, ठीक ठाक फोटो आया है। मैं इसको और भी टेस्ट करूंगा और आपको बताऊंगा एग्जैक्टली इसका कैमरा परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है। चलिए इतना कुछ हो गया, थोड़ा बहुत गेम भी खेल लेते हैं, नहीं तो ये वीडियो थोड़ा अधूरा हो जाएगा। इस डिवाइस में आपको मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर। और यहाँ पर अगर आप हाई एंड गेम खेलना पसंद करते हैं तो उतना ज़्यादा इंजॉय नहीं कर पाएंगे, आ, क्योंकि मैं थोड़ी देर पहले पबजी भी खेल रहा था और ये गेम भी खेल रहा हूँ एसफॉल्ट नाइन, तो मुझे आ, उतना अच्छा ग्राफिकल परफॉर्मेंस नहीं लगा। ठीक ठाक है, मतलब प्लेबल है, आप अगर चाहे तो खेल सकते हो, लेकिन उतना बढ़िया तरीके से इंजॉय नहीं कर पाएंगे। हालांकि पबजी आप लो मीडियम ग्राफिक्स में खेल सकते हो, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा। अगर एसफॉल्ट नाइन देखा जाए, ठीक ठाक परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगा। तो overall six sixty five processor ठीक ठाक है। मुझे लगता है सिक्स सिक्सटी फाइव से तो पी सिक्स सिक्सटी का जो प्रोसेसर था वो जो स्नैपड्रैगन, वो थोड़ा सा बेटर था। सिक्स सिक्सटी फाइव मुझे उतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा था। जो भी है अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ मुझे लगता है ठीक ठाक आपको गेमिंग परफॉर्मेंस मिलेगा। उतना इंप्रेस तो ये अभी तक मुझे कर नहीं पाया।
So guys, जैसे हमने देखा ये था आपका first impression of Xiaomi Redmi Note eight। मेरे हिसाब से अगर देखा जाए no doubt under ten thousand रुपये अच्छा फोन है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें मुझे पर्सनली अच्छा नहीं लगा। First of all design, camera bump इसका काफ़ी ज़्यादा है, उसके साथ साथ डिस्प्ले भी उतना कुछ खास मुझे नहीं लगा, ठीक ठाक है, बहुत इंप्रेसिव नहीं है, इस प्राइस रेंज के हिसाब से सही है। डिज़ाइन भी वही पुराना है, नया कुछ है नहीं। और अगर देखा जाए इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर वो काफ़ी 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 छोटा दिया है, तो बहुत बार हो सकता है आपका मिस हो जाए, जो मैंने पर्सनली नोटिस किया। और सिक्स सिक्सटी फाइव मुझे पर्सनली पसंद नहीं है, मैंने इससे पहले तीन चार फ़ोन ऑलरेडी देख चुका हूँ सिक्स सिक्सटी फाइव का, मुझे सिक्स सिक्सटी फाइव का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है, उससे मुझे लगता है स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी बेटर है। तो जो भी है ऐसा ही कुछ है, प्रोज एंड कॉन्स मिला के ये वाला फ़ोन, इसको मैं और भी टेस्ट करूंगा और आपको बताऊंगा एग्जैक्टली इसका कैमरा परफॉर्मेंस और ओवरऑल फोन परफॉर्मेंस कैसा है। तब तक के लिए अगर आपको इस डिवाइस के बारे में जानना है, do write it down in the comment section, I will try to answer as much as I can. उसके साथ साथ you can follow me on Twitter, Facebook and share on Instagram, which is Instagram slash data fifteen. तो इस वीडियो में अब तक लेना है। This your host signing from Data, hope to see you in my next video. Bye bye.